जे असलाम अलेकम तो इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि रोयल आईपी आपने एडसेंस लोडिंग कैसे करनी है सिम्पल और असाम तरीके से बताऊंगा फुल मैथेड जिसके तरूब आप लोडिंग कर सकते हैं तो इससे पहले अपको एक ब्रावजर की जूरुत पड़ेगी उप ब्रावजर मैं आपको सर्च करके बता रेताऊं क्हों से है हमें सबसे पहले ये ब्राव्जर डउनलोड करना है कि इस ब्रावजर में का safe strafe workshops है उसका जैसे इसानाम दी incogn souvenir ब्रावजर है तो आपने इसको डाउलोड करने नहीं यह free of cost है इस पर आपके आगर 6 मन्त तक आप इसको free यूज़ कर सकते हैं उसके बाद आपको सब्सक्रिशन लेरे पड़ते हैं लेकिन आप इसको अनिस्टाल करके दोबारा डाउलोड कर सकते हैं और वो भी free of cost होगा 6 मन्त पाद भी तो आपने इस ब्राउजर को यहां से आकर डाउलोड कर लेना है यहां पे दिया हुआ यह option जैसे आप देखें टेल फ्री ब्राउजर प्रॉफाइल्स फर फ्री तो आपने यहां पे आकर try for free now जैसे आप इसको अगर प्रसीड करेंगा तो यह आपको डाउलोडिंग की तर ले जाएगा तो आपने first of all इसको download कर लेना है उसके बाद जो second step पर वह आपने जो दूसरी website पर आपने जाना है आप पी रोयर आपने यह आई पी रोयर डोट कॉम सर्च करनी है सर्च करने के बाद यहां पर आपने अपना अकाउंट बनाना है रिजिस्टर्ड में जाके ही यहां पर रिजिस्टर्ड पर जाके आपने अकाउंट बनाना है अकाउंट बनाना है अकाउंट बनाने के बाद आपने लोग create new order यहां पे लिखा हुआ है अपने create new order पे click करना है तो basically इसका मकसद यह होता है कि यह हमें millions में IPs प्रोवाइड करता है जिस जिन को हम use करके जिन को हम loading के लिए use करते हैं तो जिस से हमारी anonymously हम use कर सकते हैं web sites को loading कर सकते हैं तो यहां पे एक ही plan होता है royal तो यहां पे आप GB select कर लेंगे यहां पे number of GBs का मतलब है जितना आपको data मिलेगा आप उतने time तक आप इनकी IPs यूज कर सकते हैं for example इनने आप ने पांच जिबी data लिया है जो आपको पढ़ेगा उन्हें 30 डॉलर का तक्रीब 30 डॉलर तो जब तक आपके पास यह पांच जिबी data होगा आप इनकी IPs यूज कर सकते हैं जब यह data खतम होगे तो आपने IPs यूज नहीं करनी ठीक है क्योंकि उसके बाद यह वर्क नहीं करेंगी यह आपको अलाओ तब करते हैं IPs जब आप इनका data यूज कर रहे हूं हलो अच जी तो जैसे मैंने आपको पहले वीडियो में बताया कि आपने जीबीज पर्चेस कर लेंगे जब आप पर्चेस कर लेंगे और यहां पे आपने रेजिदेंशियल प्रॉक्सी भी अब जब आप क्लिक करेंगे तो उसमें यह आपको दिखाएगा कि यहां पे आपका data शोग हो रहे हैं आपने यहां से स्क्रोर्ड डाउन करना है और यहां से आपने सेट करने प्रॉक्सी जिस कहंटी की आप प्रॉक्सी लिगा करना चाहते हैं यह लोडाइंग करना चाहते हैं एडसेंस की तो दो हाई सीपेम वाले कंट्रीज हैं मैं उनकी लिस्टा आपको बता देट हो जिन में आते हैं जर्मनी, बेल्जियम, स्वेडर, डैनमार्क, नौर्वेग, पर्तगाल, स्पेन, इटली, यूके, यूएसे, और कैनिडा और एक दो होड़ी कंट्रीज हैं जिनका सीपेम बह स्वेटिन है और जिस तरह मैं आपड़ा आपको शैटिन्ग के लिए, उसी अब आपने भी उसीपने सैटिन खिरने हैं और यहां से हम जाते है कंट्रीज में इटी भेट कर लिए डैनमार्क, नणा डैनमार्क ते बाद में स्टे स्टेट कर लेंगे जिन noir keyosit号 for its perspective nghिरrices अब high CPM के लिए आप यह क्या करते है gotta randomized you don't but, chce करेंगे अगर आप randomize आप select करोंगे तो फिर आपको high CPM नहीं आपको अपके वहल सबस्ब़ेक्ट करनी है अभर हम अनक παर्षों ही मियाव है यहां से एक state यहाँ हो सकता है एक आधी पे हाई हो ठीड है तो हमने कोफिजेंट सेलक्ट कर ले यहाँ पे और स्टेट यहाँ पर आपने इसको रेंड़मईजर रख यहाँ पर आपने सेलक्त करना है सूपिक स्ट्ट्ट्ट्प्स और अपनी वह से स्लिक्त किया तो आपने एन की यूजर नेम दिया था ठीक है उस यूजर नेम को उन्होंने यहां पे फालाइट करदी है ठीक है यह आटमेटिकली उसके बाद हमनों आप एक पास्वेट भी देगी है इसको हम अब भी थोड़े देर में यूज करेंगे और यहां पर हमने एक और लिंक देगी है अब आपने क्या करना है यहां पर क्वांटिटी में आप 50 स्लेक्ट कर लें और आप ऐसे रहने लि तो आपने क्या करना है यहां से पहला लिंक कॉपी करना है पहला लिंक कंट्रोल सी से कंट्रोल सी से इसको कॉपी करके तो उसके बाद आपने यहाप एक ब्राउजर है जो आपने डाउनलोड किया थे इनको वेटन यह ब्राउजर को ओपन कर लेना है इस method को यूज़ करने के लिए ये browser यूज़ किया जाता है ताके safely जो एडसेंस पर लोडिंग की जा है तो ये already मैंने कुछ profiles already मैंने create की हुई है ठीज़ है तो मैंने मुख्तलिप countries के नाम से बनाई है जो आप इस browser को open करेंगे तब ये आपको नहीं show होगी क्योंकि ये मैंने खुद बनाई है आपने home पे आप इस page पे होगे तो आपने इसको वहाँ पे जाने के लिए इस जगह पे आने के लिए आप profile management पे click करेंगे ठीच है तो उसके बएगा आपने new profile पे जाना है या पे option दिया हुगा new profile आपको start में new profile मिलेगा और ये नीचे sub blank मिलेगा यहां पे ऐसा कुछ नहीं होगा कि ये मैंने खुद बनाई है new profile पे आप click करेंगे profile name में मैं लिख देखता हूँ और फिद्यान तो मैंने states लख कीजिए आप कुछ भी लिख सकते हैं मैंने state का नाम लिख दिया है इस group आप इसको group का नाम नाई जाए तो बेटर है यहां से यह रख रहे हैं और यहां पे आपने mostly कोशिश करनी है कि इसको macOS पे रखना है कि जब हम website खोलेंगे तो वह हमारे जो location है वह हमारे location के हम select करेंगे वह बताएगा चाहे हम window use करें लेकिन वह यह बताएगा कि यह user मैक यूज कर रहे है यहां पे आपने latest version select कर लेना है 110 और add proxy पे click कर देना add proxy पे connection type लिखा हुआ है तो आपने यहां पे http select कर लेना http proxy और उसके नीचे जो option दिया हुआ है यह जो आपने link copy किया था यहां से यह जो आपने यहां पे पेस्ट कर देना है जब आप इसको पेस्ट करेंगे तो desktop information जो है वो आपके autofill हो जाएगी तो आपको बाकी information copy करके paste करने की जुरूरत नहीं पड़ेगी तो rotating proxy पे आप click कर देंगे आप इसको वह लिंक फिर पेस्ट कर देने कंट्रोल वी के साथ है ठीक है तो कंट्रोल वी के साथ इसको paste कर दिया और अब हम इसको करने लगे हैं चेक के हमारी proxy working में है यह नहीं तो यह देखें यहां पे country आगया है सारा उसकी हमारे पास information आगी है connected to proxy भी यहां पे show हो रहा है तो हमने यहां पे simple यहां पे आप यह create profile लिका लिखा हुआ है आपने ऐसे step by step follow करना है अगर नहीं करेंगे तो फिर आपके लिए issue बन सकता है हो सकता है वो सही वर्क ना करें तो आपने उसके लिए यह सब कुछ करना है उसके जाद आपने create profile पे कुछ settings यहां पे भी है आप देख सकते है time zone और time zone को आपने इसको जो है वो on रखना है यह क्या करता है कि जिस proxy से आप connected होते हैं यह उसके हिसाफ से आपका time change कर देता है automatically आपके यह browser को time है आपके यह device का time है यह automatically यह change कर देता है उस region से जिसके आपने proxy लगाई हुई है तो webtrc जो है वो इसको भी आपने टिक रखना है यह क्या करता है कि आपकी जो location है उसको देखने हो नहीं है ता आपको product करता है इसको भी on रखना है और बाकी इतनी ज्यादा settings है नहीं देखने वाली तो बस आपने इन दो settings को आपने चेक करके अपने create profile पर click कर लेना है तो यह आपके profile create हो गई है यहां पर आपको show हो रही हो दिखन यह मैंने select करना है अब मैंने क्या करना है कि इसको मैंने start कर जाना है स्टार्ट करने से एक नया browser उपन हो जाएगा ठीक है अब नया browser जो है इसके उपर हमने काम करना है यह नया browser उस proxy पे उपन हुआ है जो हमने लगाई है तो इसके साथ आप देख सकते हैं कि इसने हमारी language भी चेंज कर दी है यहाँ पर यह आप देख सकते हैं इसकी यह language है यह उन्होंने हमने डनमार्क के लगाई है यह तो डैनिश लेंगिज जो है वो यह उसमें convert हो गई है इसकी language तो हम यहाँ पर फॉस्ट उफाल आपने जब इस website की जब इस page की आना है तो सबसे पहला काम क्या करना है हर वक्त जब यह आपने browser open करना है तो सबसे पहला काम जाए वह आपने यह करना है कि अपने यह website open करनी है who are.net तो आपने इसको search mark है इसका क्या फाइद है इसका यह फाइद है कि यह आपको बता देगा कि आपको आपका IP address क्या है जो आप देख सकते हैं यह आपको IP address होकर गए और इसका DNS नमबर आपने कोशिश कर लिए है कि आपका DNS नमबर जो है आपका वो ही हो जो आपकी country का जिस country का आपने IP लगाया हुआ है तो इसके लिए क्या करेंगे हम इसको इतना रिफ्रेश्च कर लेंगे हमने रिफ्रेश्च किया है तो यहां पे 100% आ गया है यह हमें security बता रहा है कि you are discussed 100% your anonymity, mayors are safe or you don't use them तो यहां पे anonymizer पे आप देख द सकते हैं कि हमारा जो वो आ रहा है proxy जो है वो कह रहा है कि आपने नहीं लगाई हुई और blacklist भी नहीं है तो यह आप देख सकते हैं कि जितनी बार भी आपने यह process repeat करना है कोशिश करनी है कि एक IP को आप एक बार यूज़ करें ठीक है एक IP को आप एक से ज्यादा बार यूज़ ना करें उसका यह होता है कि फिर वो इसकी reputation पर फर्क पड़ता है कि यह same user बार बार उस website को देख रहा है तो इसका यह फर्क पड़ सकता है आपने इसको एसको यूज़ एक अबार युज़ करने हाप ने इसको क्या करना है इसको याद रखना कि इसको आप ने IP इसटेंट यूज़ करते हिसके लास्त में 165 42 Уन आता है यहाँ आपने दोबार यूज़ कि ही कर सकते क्लिक है अब इसको कॉपी करने हैं और करने की पेस्ट करने हैं इसको वैसे याद रख लें यहां पर आप देख सकते हैं कि यह बार है कि मैक OS X यूज कर रहा हूं ब्राउजर वोई इसकी सारी यहां पर नहीं कर दिया है सारा कुछ दे दिया है कि यह यह 100% से तरीक है है इसको वैब साइट पर लोड़िंग करने का तो अब आपने क्या करना है जब आपने देख लिया है कि आप 100% से एफ है वेबसाइट को यूज़ करने के लिए तो तो आपने नेक्स टैब खोलना है अपनी वेबसाइट सेर्च करना है क्योंकि इसके लिए आपकी अपनी वेबसाइट होना जुरूरी है मैं इसी साफसी विडियो बना रहा हूँ कि आपके पास अपनी वेबसाइट है और आप उसके उपर लोडिंग करना चाहते हैं तो मैं अपनी वेबसाइट सेर्च कर लेता हूँ मैं इसी तरह अपनी वेबसाइट सेर्च करना नहीं है मैं आपको लोडिंग करकर इखाता हूँ यह मेरी वेबसाइट है यह लोग पर ब्लोक जब आप इसको लोग इन करेंगे तो अभी इसके उपर आड़ाना शुरू हो जाएंगे और जब आपने डेनमर्क रीप लगार है तो अगर आपकी वेबसाइट पर एड़ भी उसी लेंग्विज में आरहे हैं जैसे आप देख सकते हैं यह भी उसी language में add है, यहां पे sidebar में, और नीचे footer में भी उसी language के बाद है, आपने क्या करना है, जब आपने पहली website को search करना है, उसके लिएदिस क को scroll down करना है, यह क्या होता है, यह इंप्रेशन होता है, यह आप impression दे रहे हैं कि आप इसी location से जाइट के कोई user है, खुद नहीं मतलब कोई यूजर इस वेब साइट को यूज कर रहे है सरी है तो एक बर आपने स्क्रोल डाउन करना है फिर स्क्रोल अप करना है ठीक है तो यह आप देख सकते हैं कि मैंने इसको यह एक इंप्रेशन काउंट होगा कि यूजर में जया वो यह नहीं कि हमने सिर् पर क्लिप करना है हमने फरस्ट उफाल हमने इसके उपर इंप्रेशन देना है इंप्रेशन देने के बाद आप मैं क्या करूगा मैं इन सब टैप्स को टेकनोलोजी एडुकेशनल इंटर्टेनमेंट डिजिटल मार्केटिंग अब मैं इनको सब को हीके करके उपन कर लोगा आपने इसको ओपन कैसे करना है यहां पर आपने उसको लेकर आना है उपर करसर को कंट्रोल प्रेस करके आपने लफ्ट क्लिक करना है तो मैंने लफ्ट क्लिक किया तो इसे मेरी आइड शो करती है तो यह जी मेरे पास आइड आ रहा है यह उसी लेंग्विज में है जिसका म कि ही CPMO तो आपके पास उसी वेबसाइट काई एलाना बहुत जरूरी है तूर्म है इसको उपन कर 높या है किकर उन्होंने खुद उपन करने का औक उप्षिन थियो है तो अब हमने से हैं प्रोसीजर करना इस Sorry हम इसको impression देना है ताकि यह ना फिल लो कि खुद से कोई self clicking कर दाया है या loading कर दाया तो हम एक पर scroll down के हम इस ग्रोल अप किया हम यहाँ पर 30 seconds तक at least 30 seconds तक हम इसे upside पे रहेंगे तो ऐसे हम दो तीन pages खोल के scroll करेंगे scroll up करेंगे ऐसे हम इसको मुख्रिफ इसके tabs खोलेंगे और उसको हम ऐसे impression देंगे जब basic करने होती earning होती है वो इसी चीज़ की होती है कि आप उनकी website पे जाते हैं उनको impression देते हैं उनको click देते हैं तो यह 100% safe तरीक है यह earning करने का इसी तरह आपने ऐसे scroll down करना 30 seconds पूरे करने है ऐसे आपने 30 seconds पूरे करके for example मैंने लिप कर लिए है तो back चला जाओंगा यहाँ से यह back जाने के बाद control को hold करके रखोंगा और left click करोंगा mouse है तो left click वरना touchpad से touch कर सकते हैं तो यह मुख्लिक tab से है वो मेरी website के ओपर होना शुरू हो गया है तो इस पर आपने क्या करना है आपने हर बार एक एक tab को खोड़ना है इस तरह तो यह क्या होगा यह आपका page का view count होगा क्या कितना views आपने दीना है उस page पर आप यह देख सकते हैं यहाँ पर जो मेरे पस ads show हो रहे है mostly जो है यह उसी language में है जिसका मैने IP लगया होगा है high cpm के लिए जरूरी है कि आपके जो ads हो वो उसी website उसी country के होगा जिसका अपने IP लगाया हुआ यह एक important point है high cpm के लिए जिसके उपर आपको एक click पे 20 dollar भी मिल सकते हैं 30 dollar भी मिल सकते हैं 8 dollar भी मिल सकते हैं तो यहाँ पर यह IP है और यह dns number है यह same country का होगा तो आपने जब दोनों same country का होगा तो यहाँ पर आपकी safety जाए 100% हो जाएगी समझ रहे तो आपने सब pages को scroll down करना है चाहे sequence ही करें चाहे आप उसको random करें जैसे मैं करदा हूँ तो मेरी website पर काफी article लिया स्क्रोल डाउन करके अपने को यह कदा चाहे पर यह कदा क्या article आपने open कर लेना है इस तरह ताके impression के साथ आपके views भी count हो जितने ज्यादा views होंगे impression जितने ज्यादा होंगे उससे क्या होता है कम clicks पर भी ज्यादा earning होती है तो मैं अपने हर एक page को scroll down करना है फिर आपने scroll up करना है अब मेरे यहां पर कुछ article जैसे हैं जिन पर ICPM मिलता है तो मैं अगर इस article को open कर लेता हूँ तो मुझे एक view मेरा और एक view count हो जाएगा तो मैं इसको scroll down करता हूँ इसी पर आपने साथ से आठ बार अपने website को views देने है तो impression देने है यह मैं scroll down और अप कर रहा हूँ यह एक किसम का impression जा रहा है तो अब देख सकते हैं कि मैंने article खोला है उस पे भी ads show हो रहे है और ads भी article के center में भी हो रहे है और footer भी हो रहे है और top पे भी हो रहे है तो इसी पर आप में यहां पर अब जैसे मैं एक 3 गीज़ पे में एक और एक click कर जाँ अब पिछले दिने जन्म मैं पिछले 2-3 जन्म से जन्म कर रहा हूँ इस पे 10-12 से 20 इस डानर भी पर click तक मिले है तो अब हम अपने क्या करना है कि इसको अपने full impression देना है scroll down करना है यह हमने इसको बिल्कुल organic तरीका बनाना है ताकि Google को यह ले फेल हो कि यह कोई fake person है यह कोई सिर्फ clicks के लिए कर रहे है यह चीज़ करने के मक्सद यह है यह हम इनको impressions दे रहे है ताकि दूसरी website जिसको हम visit कर रहे है जिनके हम click ले रहे है ताकि उनको भी फाइदा हो उतना हमें हो रहे है तो अब आपने उनमेंसे कोई भी एक open कर ले बार तो फिर आप इनमेंसे किसी एक product को open कर ले जब तक उपन होता है आप दूसरी page पो यूज़ दे रहे तो इसकरा मैं सब pages को यूज़ दूगा और maximum आपने तेन क्लिक्स लेने अगर हैसी पेम आ रहे है वरना चार पॉइंच से ज्यादा ने अगर आप ज्यादा इसी तरह जिस तरह मैं कर रहा हूं से तरीके से आप पांच क्लिक्स भी ने सकते हैं क्लिक्स कोशिश करें कि तीन चार तीन चार दो अगर ज्यादा एसी पेम है तो आपने इसी तरह क्लिक्स को लिए इंप्रेशन देना है अर्मिंग भी आपको व्यूज और इंप्रेशन के इसाफ से अच्छी होती है जिसके अच्छी आप फिरूज देंगे उसाफ से अब देखें और मैं इसको अर्टिकल भी खोल रहा हूं तो मेरे उसके इंदर भी एड्स शो हो रहे है और एड्स भी उसे का इंट्री के शो हो रहे हैं जिसके मैंने आईपी लगाई हुई है आईपी लगाने के मक्सद ही होता है कि आपके जो प्रॉक्सी है वो शो का रहा है कि आपने कोई प्रॉक्सी में लगाई हुई यहां पे नोक आप्शन आ रहा है अनॉनिमाजर वह है कह रहे हैं कि आप इस यूजर ने खुद को छुपाया हुआ भी नहीं है तो यह इस प्रोक्सी को दूज करने का फाइल है कि आप 100% real visitor होते हैं चाहिए आप इस तरह भी आप सर्च कर रहे हैं तो तब भी तो अपने इस तरह इसको आपने पाइब एक इंप्रेशन देने के बाद आपने फिर एक एड़ पर क्लिक कर दें है तो यशे मैं अभी तक दो एड़ गलिक कर दी आप इसको मैंने 30 से ज्यादा टाइम देगी है एक मिनट से ज्यादा तो उससे फर्क में बढ़ता क्योंकि आ ज्यादा इंप्रेशन अच्छा होगा, आपका CPM जो है वो हाई होगा, और उसके जाब आपका जो एड इंप्रेशन का एड रवनी पर मायर है, वो भी आपका हाई होगा, अब इसी पर आपने मुख्तिफ एड्स को स्क्रोल डाउन करना है, आपने मुख्तिफ देने से दूसरी वेपसेट का भी फाइदा होगा, जिसको हम देने और उसका हमें भी फाइदा होगा, तो इस तरह अपने स्क्रोल डाउन करना है, फूल स्क्रोल डाॉन करना है लाकॉस तक इंपरेशन देना होा या आदा देखके छोने देख रहा है दाया एंड पकाना है तो इस तरह आपने तक इंपरेशन देना फिर आपने यह सेστर चरी जाले तो अधो दो काफ्य सेजरंड बन ऺैण से सब्सक्राइब कश यह अपने ऐसे करना है फिर आपने को एक और टैब को लें ना इनका और किसी चीज़ को भी ओपन कर ले मैंने अभी तक क्रीबल में तीन-चार क्लिक्स कर चुका हूं मैं एक अधा क्लिक और करेंगा यहां पर यहां पर मेरे अर्टिकल जाए वो हाई सीप्यमान है तो मैं एक एड्स आ रहे हैं मेरे बनाइक ते और एड्स आभी उसी लेंगीज में रहे हैं मोस्ट लीग हैं 90 परसेंट तो अपने इंप्रेशन अच्छा देना है एड्स के अपने अपसाइट पे भी और जिसको अपने फिलेट करना उसको भी और उसी साब से तेरा दिन गया हूँ अ अब हम ऐसे दूसरे टैप को भी ऐसे स्क्रोल करेंगे तो बैसिकली आप में ये प्रोसीजर है कि आपने किस तरह इनको विए करना है ठीक है और हैड्स मेरे अभी भी शोग हो रहे हैं दूसरे टैप सी तो इसी तरह आपने रिजर्ट करना इसी तरह आपने इनको विजिट करने इंप्रेशन देने अब ये वेबसाइट ओपन हो गई है तो पतने क्या लिखा हुआ है लिकिने मैं इसको के कर दिये तो यह से इसको लाइन करने है चाहे तो आप इनकी विजियो भी चला ले उसे भी अच्छा इंप्रेशन जाता है वी के लिए चला ले इस तरह से चला कि आप फिर दूसरी ऑप्शन की चलेगा है इससे क्या होता है कि उनको फील होगा कि ये रियल यूजर है जो हुनकी वेबसाइट विजिट कर रहे है मुख्लिफ टाइबस कुले मुख्लिफ मतलब ते चार भी उस्ती है हमने चार पाच उस तो उनको ये फील होगा कि ये रियल बन गया है तो उनको फिर उस हिसाब से हमारी जया हो हमारस जो है वो अन्में उस हिसाब से ज्यादा हो कि फॉर एक्जैंपल अब आपने चार क्लिक कर लिए है एक एक बार आपने इसको उपन किया तो आपने चार क्लिक कर लिए है अब कि अप्र नियुक्त कर देख लिए तो बेतर यह लेकर आपने इसको इसी तरह इप्रेशन देना अच्छा को अब स्पोस्ट यह इसको सब को देख लिया है अब हमने क्या करना है हम लेंको बंद कर देने सब टैप को क्लोज कर देने क्लोज करने के बाद आपने जो आई-पी है इसको याद रखना है कि आपका आई-पी क्या था तो इसको कॉपी करना है यह कि में समझारी किस लंगी भी आपने कंट्रोल सी से कॉपी कर लेना है यह यहां से कॉपी कर लेना है तो आपने इसको क्या करना है इस टैप को भी क्लो ब्राउजर में जाना है यहाँ पे आप last open select करेंगे मतलब इसका मतलब है के all time और advance में जाके इसको भी आपने all time select कर लेना है और इसको यह submit कर देंगे करेंगे तो आप जब यहाँ पर देखेंगे तो आपकी history आपको clear हो चुकी है बिल्कुल यहाँ पर history में कुछ चीच हो रहा है ठीक है आपने सारा data delete कर दी है और इसको आपने एक बार close करना है close करने के बाद यह ब्राउजर है ठीक है हमने यहाँ पे तीन डॉट पे आके cookies है कुकि जा रहा है हमने यहां से इसको clear कर दिन है इसे क्लेयर कर देर कवें इसे क्या होता है कि मुख्तरिक भी website होती है उनका जो कुछ नहीं हमने सर्च किया हुता है उन वेब साइटो को यह स्क्रूल किया हुता है उनका डाटा हमारे browser में रहा देगा अगर हम उसको clean नहीं करेंगे और next time हम जब browser खोलते हैं तो उनको पता चल जाता है कि ये user पहले इस website को use करता है अगर हम clear cookies कर देते हैं उससे क्या होता है clear cookies पर उससे क्या होता है कि उनका data होता है बिल्कुल clear हो जाता है और आपने ये करने के बाद same procedure वही करना है आपने दुबारा यहां से start का option लिखा हुआ है same ip पे same profile पे आपने इसको start करना है अभी ये browser open होना शुरू हो जाएगा चंद second लगते है और फिर वही website आपने search करने है इस तरह website search करने है यह वाली यह आपने first of all जरूर करने है अगर आप नहीं करेंगी तो इससे आपको नुक्सान हो सकते है आपकी website पे जो है वह यह तो आपको अच्छा CPI में नहीं मिलेगा तो यह मैंने last मैंने ip address search किया तो जिसको मैंने website जो last मेरा ip लगा हुआ थे जिसको मैंने copy किया थे वह यह वाल है 165 लास्ट पे है double to one 165 है अच्छा तो यहां पर इन्हों ने फिल्लेंड दे दिया है तो इसलिए यहां पर 70% है moderate security and anonymity remarks तो मैंने इसको क्या करोंगा फिर refresh कर दूँगा तो अब आप देख सकते हैं कि इन्हों ने मुझे मुझे fresh IP देगी है यहां पर आप देख सकते हैं double one two वाला IP मिल गया मुझे अब क्या करूँगा अब next time पर फिर मैं अपने website सेर्च करूँगा अगर आप कुछ समझ नहीं आती तो इसको दुबारा फॉलो करें जो मैंने पर लिख किया है तो उसके बाद आप इसको फॉर्म करें कि मैं अपने website खोली है तो मुझे साथ ही ads आना शुरू हो गए है और यह उसी language में है जिसकी मैं IP यूज करता हूँ ICPM के लिए जरूरी है कि अगर आपके पास अगर यहां पर मैं आपको बताता हूँ कि अगर आप यह DNS नंबर मुख्लिक है और आपका IP मुख्लिक है तो यह में वज़ा होती है कि आपको ICPM किसे नहीं मिलता अपकी पर-click की warning होती है वो कम होती है अगर यह दोनों सेम ना हो तो यहां पर आपको देख सकते हैं है बातेर बीज pork defending होगा हुआ हो अगर उसका सारा शोक का रहा हूँ तो मैं तर इसके यहां इसके प्रेशन है इंप्रेश्ट होगा तौर में उज्यादी होगा जैसे नहारी ब technos आपको बिता शुका हूँ तो इसी तरह आपने क्या करना है इंप्रेशन देने के बाद टॉप पर आना है तो कंट्रोल को होल्ड करके रखना है और आपने लफ्ट माउस का लफ्ट प्रेस करना है बटन या फिर आपने लफ्ट आप के टचपैड को क्लिक करेंगे तो यहां पर आप देख सकते हैं कि उन्होंने मुझे आइज दे दिया है तो माउस को उपन कर लोगा अच्छ जब ओपर से यह ब्राउजर यहां पर यह सर्चिंग में होता है तो तब तक आपने इंप्रेशन नहीं देना जब तक यह रुक जाए यहां पर वह ब्लों का ब्ल करने है कि इस तरह आपने इंप्रेशन देना है यह मैं अभी बाद में आपको इसका इंप्रेशन की अदमी भी दिखाऊंगा कि मुझे से कितने जीजर पर कितने अपनी गुई है उसके लिए वह शापर देडियों बनाकर दाल का वह आज की अभी जो मैं काम करूं इसी काम के तो यह हमने इसके इंप्रेशन दे दिया हमने किसी एक- amendment करने है अ को हुआ हमने को फुल स्पेशन देना है कि आमने के upside को वी हो अ है आरी यूजर की तरह हमने उसको tweet करने है और यसे जैसे एक क्यष्य एक टॉब को छथर कुई ट्लापन निया असको कर लें इस तरह हांवर इसको स्क्रूल डाउन करते हैं हर बार तो इस तरह आप़मेंको स्क्रूल करने है तो इससे क्या होता है आपका impression अच्छा पढ़ता है जैसी मनें बिताइए आपको अब हमने 30 sec ज्बजार लिया है तो हम इसको Close कर तो को इस को भी क्लूज करना हैमारे थे सब्सक्राइब करने और यख जैसी ये शोज हो रहा था जो तब आपने इसको इंप्रेशन नहीं डेना क्योंकि उससे आपको इंप्रेशन कärtनी हो तो आप dernier अपर्फरशी ओन हो गया है तो मैं सिर्के-प्रियाबm करें मैं सेम प्रोसीजिर करने आपने हर बार जैसे मैं पहले बता हैं इस इतरा आपना फिनी करने apt अगर आपने एक कंट्री का Mकsimum IP यूज़ स्विज़ लिए आपने अगर आप same ip पे करेंगे तो वह आपकी duplication में आगी कि यह user बार बार इसको यूज कर रहा है अपने same ip से तो आपने क्या करना है refresh करते ही रहे है refresh करेंगे अगर मैं इसको भी refresh करता हूं तो यहाँ पर रेपास different ip आ जाएगा कभी कभी ऐसे भी होता है कि refresh करो कि आपने यूज किया हूँ आई पी होता है वह आ जाता है अगर वह आए तो आपने व्याद रखना है उसके आपने कभी भी इसको यूज नहीं करना और same procedure करना है आपने ऐसे यूज देने यूज देने के बाद जैसे मैंने आपको पहले पत जान meth होता तो यूंज के बाद आपने City में आके History में आके browser पर आके यहां पर आपने यहल टाइम सेलक्टिल है अर्था अर्टाइम का डायकर यह हो के चीज यह घुज है तो यहां पर करेंगे तो यहां आपका सारा यह वह दलीट हो जाएगा इस्ट्री जी है वो डिलेट हो जए जब आपने सब एड्स को देख लेना तेन क्लिक्स को सब प्रिविव्ज इंपरेशन दे दिना है तब आपने वो करना है तो अभी मैं इसको छोड़ देता हूं और जब आपने मैक्सिमम आइपी उस कर लिए और आप अगर किसी और कंट् यहाँ पर आने के बाद यहाँ पर open दिया को αυτό मैं रडानर्म tulee है हो तपेले जो आपने यह हैं से अगर आप आप स्थोलिय करना है फिर्कॐं कर ले अरंडम नहीं करना क्योंके रंडमर्दम से खम आता है। यहां पर आपने एडले, ब्रिस्बन, कैंबरा, यहां पर मेलबन या यह जो इनके मेल मेल सिटी होता है उनका हाइप जो होता है ना जो उस पर जो अर्निंग होती है वो ज्यादा होती है सीपी से जया होता है तो आपने इमने से एक सेलेक्ट करना है इसको आपने हैंडमाईज रखना है और यह स्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट यहां से एक कॉपी करना है, यहां से एक लेंग कॉपी करना है, ऐसे एक लेंग कॉपी करना है, तो एक लेंग को कॉपी करने के बाद आप इसको पेस्ट कर देंगे, कहां पेस्ट करना है, जैसे आपने एक कॉपी किया है, उसके बाद आप आएंगे लेंगे कुगले की ब्रा यह प्रफाइल का आप नाम देंगे हो जी मैंने लिखती है यह इस्टूलिय का है तो मैं उस सिटी का नाम भी लिख सकता हूं या उस का इंटी का नाम भी लिख सकता है आपने यहां पर Mac स्लेक्ट करना ना या Windows स्लेक्ट कर लेना इन दोनों में से एक तो उसके बाद आपने add proxy करना है add proxy के बाद without proxy के यहां पर option आ रहा है तो यहां पर आपने HTTP कर देना है यहां पर आपने जलों copy किया है वो यहां पर आपने पेस्ट करना है Link कौन सा? Link यह वाना यह वाना link तो copy करना है यहां पर आपके paste करेंगे यहां पर आपके प्रसीजर करना है जैसे मैंने पहले किया है क्या होगा आपके नई profile create हो जाएगी तो इसी तरह profile create करके अपने clicking करने है तो मैं इसको pencil कर जाए तो कि मुझे लिस्क जबूत नहीं है मिरे पस already profile जाए यहां पर maximum 10 profiles यूज़ कर सकते हैं अगर आपने 10 यूज़ कर लेए तो आप क्या करेंगे इनमें से select करके जिनको आपने ज्यादा यूज़ किया है उनको select करके action में जाके यहां से आप उनको delete भी कर सकते हैं इनमें से active profiles ठीक है और यहां पर आपने उनको क्या कर सकते हैं अगर आप उनको delete नहीं करना चाहते हैं तो आप उनको modify भी कर सकते हैं जैसे यह है American मैं इसको select करता है उसको ज्यादा action में जाता हूँ मैं इसको modify कर जाता हूँ modify का option है edit proxy setting ठीक तो यहां पर मैं इसको http कर देता हूँ जो मैंने link copy किया है यह मैं यहां पर जालूँगा तो यह switch हो जाए यह new Australian proxy में यह option आपने जरूँ select करने है यह जो switch है यह मैंने नाम खोड़ी रखे हूँ इनके आप भी चाहिए कर सकते हैं यह खुच से रख सकते हैं यह मैंने वह मेरी American proxy है आप मैं इसको क्या करूँगा अगर मैं यहां पर update कर दूँगा तो यह proxy जाए यह जाए वो मेरी इस्टेलिय की proxy लगते हैं तो इस तरह आपने इस पर काम करना है mostly आपने ज्यादा से ज्यादा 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 आपने clicks ज्याए आप कोशिश करें कि ICPC मिल जाए तो फिर clicks कम करें कम से कम clicks से start करें जब आप एक दो payment साफ filter करवा ले तो उसके बार जाए आप फिर उसको कम को ज्यादा बढ़ा सकते हैं मजीद उसको बढ़के में ला सकते हैं तो यह जैसे मैं लगता है impressions ज्याए वो जरूरी होते है कि उससे और नहीं में इजाफ़ा होता है क्लिक्स के जवा किया वो इसी तरह अक्लिक्स के यूज करके और पैसे बना सकते हैं क्लिक्स